Hello everyone, welcome to my channel Sanjeemani kitchen और मैं हूं smriti. और आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसी टेस्टी काजू कतली जैसी दिखने वाली बर्फ़ी कि खाकर मज़ा आ जाएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने लिया है आधा लीटर दूध। हमें इसके लिए सबसे पहले बनानी है चाशनी, पर चाशनी हमको पानी के साथ नहीं दूध के साथ बनानी है। यही इसका सबसे स्पेशल ट्रिक है। ये पूरा देखिएगा वीडियो, इसमें दो तीन ट्रिक्स यूज़ हो गए, पूरा देखेंगे तभी समझ में आएगा, स्किप ना करें। तो हमने पहले लिया है आधा लीटर दूध और जितना हमने दूध डाला है उसका आधा हमने चीनी डालना है। हाफ लीटर दूध डाला है तो हमें ढाई सौ ग्राम लगभग चीनी डालना है। एक बाउल ले लें, एक कटोरी आपने चीनी डालना है और इसे लगातार चलाते हुए और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको पकाना है जब तक कि दूध आधा ना रह जाए। और जैसे हम चीनी की चाशनी बनाते हैं ना, एक तार की दो तार की, उसी तरह से हमको दूध को दूध की चीनी के साथ चाशनी बनानी है। तो दूध की चाशनी बनाने के लिए हमको दूध को लगातार पकाना है। इसे लगातार चलाते रहिए वरना दूध फट सकता है, इसलिए लगातार चलाते हुए हमको इसकी पहले चाशनी तैयार करनी है। तो हम इसे लगातार चला रहे हैं जब तक ये हमारा दूध पक रहा है तब तक हम एक दूसरी गैस साइड पे सूजियों को, अपने सूजी जो हैं उनको भून देंगे। हम इसे सूजी के साथ बना रहे हैं। तो हमारा ये दूध हमने रख दिया है। हमने दूसरा ले लिया है पैन, एक पैन ले लिया है और उस पैन में हमने डाला है आधी कटोरी घी। अगर आप घी कम खाना पसंद कर रहे हैं तो आप इस पर कम घी भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये मैं परफेक्ट मेजरमेंट बता रही हूँ, आप थोड़ा बहुत कम भी कर सकती हैं। घी हमारा मेल्ट हो गया है। घी के मेल्ट होने के बाद हम जिस कटोरी से हमने चीनी ली थी सेम कटोरी से हमने एक कटोरी सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो सूजी को पहले अच्छे से ग्राइंड कर ले मिक्सी में और सूजी को बारीक कर ले। और फिर हमने अपनी एक कटोरी सूजी इस मेल्ट घी मेल्टेड घी में हमने डाल देना है। और लो फ्लेम पे हमें इसके घी के साथ अपने सूजी को अच्छे से भुनना है। तब तक भुनिए जब तक कि इसमें से कच्चापन बिल्कुल बाहर ना आ जाए। खाली कच्चापन निकालना है हमें, इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। और उधर हमारी दूसरी गैस पे हमारा जो दूध की चाशनी है वो तैयार हो रही है। इसे लगातार भुनिए, अच्छे से घी के साथ इसको मिक्स करिए। आप चाहें तो इसके अंदर घी की क्वांटिटी कम कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो सूजी में दो से तीन चम्मच इस स्टेज पे मैदा भी डाल सकते हैं। इससे आपकी बाइंडिंग जो है वो बहुत अच्छी आएगी। और अगर आप मैदा नहीं डाल रहे हैं तो आप क्या करेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगी। देखिए मुझे मैं लगातार चलाते हुए दूध को भी पका रहे हैं। दूध हमारी लगातार चलाते हुए पक रही है। दूध लगभग रिड्यूस हो गया है, रिड्यूस होना स्टार्ट कर दिया है। दूध हमारा लगभग आधा रह गया है। आधा दूध जब रह जाए तो हम इसे चेक करेंगे।
चेक करने के लिए जैसे हम चाशनी को चेक करते हैं वैसे ही बिल्कुल हमें चेक करना है दोनों फिंगर के बीच में। अगर ये तार बनेगी तो हमारा हो गया है, पर अभी तार नहीं बन रही है तो थोड़ा और हम पकाएंगे चाशनी को। पर इसे पकाते हुए लगभग हमें सात से आठ मिनट का टाइम हो गया है। देखिए अब हमारी चाशनी बन गई है। देखिए इसमें से तार निकल रहा है, देखिए आप देख पा रहे होंगे अगर तो। हमें एक तार की चाशनी बनानी है, एक तार इसमें से निकल रहा है। हमें एक तार की चाशनी बनानी है। हमारी चाशनी बनकर डन है। अब हमें जाना है अपनी सूजी वाले उस पर। हमने गैस का फ्लेम सूजी को भूनते हुए पाँच से सात मिनट हो गया था, हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर रखा है। इस स्टेज पे हम डालेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। अगर आपने स्टार्टिंग में मैदा यूज़ कर लिया है तो आपको मिल्क पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप स्टार्टिंग में दो चम्मच मैदा ज़रूर डालें, इससे बाइंडिंग जो है ना उसकी अच्छे से आएगी। और इसे अच्छे से मिल्क पाउडर के साथ मिक्स कर देना है हमको। ये अच्छे से मिल्क पाउडर के साथ मिक्स हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर हम अपनी चाशनी को डालेंगे, जो दूध की चाशनी हमने प्रिपेयर कर रखी है। तो दूध की चाशनी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। गैस का फ्लेम हमने ऑफ कर रखा है, गैस अभी ऑन ना करें और एक बार में ज़्यादा ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें। और अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई है तो चाशनी को दोबारा से गर्म कर ले, क्योंकि अगर आप ठंडी डालेंगे तो इसमें फटाफट से लम्स पड़ जाएगा। तो हमें लम्स नहीं बनाना है, इसलिए हमें बिल्कुल गरम-गरम चाशनी ही इसके अंदर डालना है। थोड़ा डाला है, अच्छे से मिक्स किया है, देन फिर और डाला है, फिर मिक्स किया है। इसी प्रोसेस को करते हुए हमें चाशनी को थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर अच्छे से मिक्स करते हुए पूरी चाशनी हमें इसके अंदर डाल देनी है। और अब गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है और लगातार इसे चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छे से बाइंडिंग कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। चलाना ना छोड़े, लगातार चलाते रहे। ये बिल्कुल ऐसा लगेगा टेस्ट इसका जैसे आप दूध पेड़ा खाते हैं ना, उसको भी फेल करेगा। ये बहुत टेस्टी बनती है, इसे ज़रूर ट्राई करें। मावा वगैरह की मिठाई डेली बनाना पॉसिबल नहीं होती, तो इस मिठाई को ज़रूर बनाएं, कभी भी बनाएं, किसी भी मौसम में बनाएं, जब आपका मन करे तब मीठा खाने का इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। चलाते, इसको चलाना नहीं छोड़ना, वरना हमारा ये नीचे से जल सकता है, इसलिए हमें चलाने बिल्कुल नहीं छोड़ना, लगातार चलाते रहना है। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें अगर आपको पसंद आ रही हो तो। और अगर मिठाइयाँ बनाने में प्रॉब्लम आ रही हो तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये कैसी लग रही है। देखिए अब हम इसे चेक करेंगे कि हमारा ये बाइंड हो जमने की कंसिस्टेंसी में आ गया है या नहीं। इसके लिए हमने थोड़ा सा जो अपना मिक्सचर है उसे एक प्लेट पे लेना है, ठंडा होने देना है।
और ठंडा होने के बाद अगर वो बॉल के रूप में आ रही है ना, तो अगर हमारा, देखिए मैंने इसे थोड़ा सा लिया है, और अगर ये बॉल जैसा बन रहा है तो दैट मीन्स ये आपका डन है। लगातार चलाते रहिए। और अगर आपको और भी मेरी वीडियोस देखनी है तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। चॉकलेट से गुजिया बनाई हुई है, वो भी प्लीज़ ज़रूर चेक करें। वो भी बहुत टेस्टी गुजिया बनी हुई है, जिसे हमने बिना बेले और बिना ऑयल फ्री बनाई है, बिल्कुल उसमें ऑयल यूज़ नहीं किया, तो उसको भी ज़रूर देखें। देखिए ये हमारा बन रहा है। दैट मीन्स अब हमारा ये जो मिक्सचर है वो रेडी है। तो हम गैस के फ्लेम को इस स्टेज पे ऑफ कर देंगे और फिर भी चलाना नहीं छोड़ेंगे। इसे भुनना है अभी और दो से तीन मिनट हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे गैस के फ्लेम को ऑफ करने के बाद। फेस्टिवल सीजन आ रहा है तो बाहर से मिठाइयाँ अवॉइड करें और घर पर ही टेस्टी टेस्टी मिठाइयाँ ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि हमें पता है हमने इसे घर में बनाया है तो ये हेल्दी है या क्या है, इसमें हमने यूज़ किया है। बाहर इस वक्त त्योहारों के टाइम पे बहुत ही मिलावटों वाली मिठाइयाँ बनती है, तो मिलावटों मिलावटी मिठाइयों से बचें और घर पर ही अपनी टेस्टी टेस्टी मिठाई ज़रूर ट्राई करें। देखिए अब हमारा ये बिल्कुल ओके है। अब हम इसे अपना एक ग्रीस की हुई घी वाली प्लेट, हमने घी से ग्रीस करके प्लेट रखा हुआ है, उसमें हम इसको फैला लेंगे। आप जैसे मर्जी वैसे शेप में, और आप अपनी पसंद के किसी भी बॉक्स में, किसी लंच बॉक्स में, प्लेट में, थाली में, मोल्ड है आपके पास मिठाई वाली, आप उसमें भी इसे सेट कर सकती हैं। और स्पेचुला की हेल्प से इसे हम चौकोर फैला लेंगे। देखिए मैंने स्क्वायर, इसको एक स्क्वायर शेप में इसे इसी प्लेट पे अच्छे से फैला लिया है। अब हम इसे फैलाने के बाद दो घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। दो घंटे बाद मैंने एक स्केल की हेल्प से इसको katli के शेप में कट कर लिया है। आप अपनी पसंद के किसी भी शेप में इसे कट कर सकती हैं, आपको जैसा पसंद हो आप उस शेप में इसे कट कर लीजिए। और फिर मैंने इसे katli के शेप में कट कर लिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और ढेर सारे कमेंट करें। इसे आराम से आप स्केल रखकर और katli के शेप में कट कर लीजिए। इससे क्या होगा, स्केल रखने से हमारी जो सारी कतलियाँ हैं ना वो एक ही शेप में बनकर तैयार होंगी। खाने में बिल्कुल इतनी टेस्टी बनती है कि मुंह में जाते ही मेल्ट हो जाती है और बिल्कुल दूध पेड़ा को भी ये फेल करती है। तो इसे ज़रूर ट्राई करें, सस्ती भी है और टेस्टी भी है। ये घर के कुछ सामानों से इजीली बन जाती है। और हमने इसे सर्व कर लिया है। मैंने इसे फूड कलर से थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया है। आप चाहें तो डेकोरेट करें, वरना ऐसे ही इंजॉय करें। Thank you, thanks for watching, bye bye.